तो देखो आप लोगों ने अगर थंबनेल देखकर इस वीडियो को क्लिक किया है तो आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। हे गाइस, वेल दोस्तों, welcome back to the another battle through the heavens video topic. आज का ये जो वीडियो है ये काफी ज्यादा मजेदार होने वाला है, क्योंकि इसके लिए मुझे बहुत ज्यादा डिमांड मिला था। क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे Battle Through The heavens की one of the most popular female character Queen Medusa कब दोंगहुआ में रिटर्न आएगी, कब वो फिर से btth की फैन की दिलों पे फिर से एंटर करेगी एंड दोंगहुआ का वो टाइम कैसा होगा, लाइक कुछ रोमांटिक या वोकल टाइप, वो सब बात करेंगे। एंड देखो ये वीडियो फुल्ली नोवेल एक्सप्लेनेशन नहीं होने वाला है, क्योंकि ये वीडियो बेसिकली कालीन के ऊपर होने वाला है। सो मैं यहाँ पे नोवेल की तरह एक्सप्लेन नहीं करूंगा, बट फिर भी हर एक सीन को समझाने की कोशिश करूंगा। उससे पहले और एक बात है, आप लोगों ने Queen Madusa का जो हैविंग स्वेलिंग पाइथन वाला अटैक है वो तो देखा ही होगा, एंड जियन का जो एंग्री बुद्धा लोटस है वो तो ऑलमोस्ट सभी लोगों ने देखा है। तो चाहे हैविंग स्वेलिंग पाइथन वाला अटैक लेकर सब्सक्राइब बटन के ऊपर करो या तो उसके ऊपर पूरा एंग्री बुद्धा लोटस ही फेंक के मारो, वो सब मुझे पता नहीं, बस क्लिक हो जाना चाहिए। तो अभी बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। एंड गाइस मैं वीडियो के बीच में btth Hindi Dubbed को लेकर कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो और क्या वीडियो को अंत तक देखो, बीच में पता चल ही जाएगा। तो देखो ये सीन होता है उस टाइम जब जियान फॉलिंग स्टार पवेलियन से मास्टर और कुछ दोस्तों के साथ पोर्टल के जरिए द्विकी कंटिनेंट की नॉर्थ वेस्टर्न रीजन की तरफ आता है, वो भी एक पोर्टल से।
जब एक
मतलब आप लोगों ने देखा है ना डॉक्टर स्ट्रेंज मूवी में जो पोर्टल देखा है, लाइक ऐसा ही। एंड जैसे ही वो लोग नॉर्थ वेस्टर्न रीजन की तरफ आता है तो जाओयान डिसाइड करता है वो प्रोफाउंड लायन सेक्ट के ऊपर जाके कुछ धमकी दावा करे। बट जब वो जाता है उसे वहाँ पे पता चलता है वो लोग ऑलरेडी फाइट करने की प्लान बना के यहाँ से निकल चुका है।
है
और ये सुनते ही जियान भी अपने दोस्तों को फटाफट से ये कहता है हमें बिना टाइम वेस्ट के यहाँ से जाना चाहिए।
कि
पर फिर से सीन शिफ्ट होकर हमें जिमा एम्पायर की मीटिंग हॉल दिखाया जाता है, जहाँ पे बैठा होता है आइस एम्पायर, फामा, गुहू एंड जियान का दोनों भाई जाउडिंग और जावली एंड और भी बहुत सारे लोग होता है। बट वहाँ पे जो राजा की गद्दी होता है, मतलब अभी के लिए तो क्वीन रहता है वहाँ पे, तो वहाँ पे बैठी होती है one and only queen Medusa, जिसकी फेस अभी के लिए बहुत ही सीरियस हो चुकी थी क्योंकि उन सभी को ये बात पता चल चुका था कि प्रोफाउंड लायन सेक्ट बहुत ही जल्दी उनके ऊपर हमला करने वाला है। एंड इसी बात को लेकर इस मीटिंग में डिस्कशन होता रहता है, मतलब हो रहा है, क्योंकि अभी के लिए सभी लोगों को ये पता चल चुका था कि प्रोफाउंड लायन सेक्ट की जो टीम यहाँ पे हमला करने के लिए आ रहा है वहाँ पे मल्टीपल दाओ जून वॉरियर्स है और यही रीजन होता है इतना सीरियस होने का। फिर उसी डिस्कशन के बीच जाओली एकदम जोश में आ जाता है और सभी को ये कहता है कि वैसे भी हम लोग खुद को उनके साथ कंपेयर भी नहीं कर सकते क्योंकि उनके बीच मल्टीपल दाओ जून वॉरियर्स है एंड अभी के लिए हम नहीं पीछे हट सकते हैं ना उनको टक्कर दे सकते हैं। वैसे भी जो भी करो मरना तो है ही, तो क्यों ना हम अपनी अंतिम सांस तक उनके साथ टक्कर दे, चाहे उसके लिए हमारी जान ही क्यों ना चले जाए। वैसे भी ये बात तो सभी को पता है कि उनके साथ फाइट करके हमारा कोई फायदा नहीं, बट फिर भी अगर थर्ड ब्रदर यहाँ पे आ जाए तो शायद हम कुछ बोल सकते हैं।
एंड इस
जैसे जैन की बात सुनता है इस मीटिंग हॉल में जितने भी लोग रहते हैं सभी की फेस में एक टेम्परेरी सुकून की स्माइल आ जाता है। तभी सीन फिर से शिफ्ट होकर जियान और उसके साथी को दिखाया जाता है जो अभी के लिए ट्रेवल कर रहा था एंड वे लोग रास्ते में ही ये बात डिस्कस करता है कि ये जो प्रोफाउंड लायन सेक्ट है ये होल ऑफ सोल से कनेक्टेड है, जिसकी वजह से उस ग्रुप में थर्टी प्लस दाओ जून का वॉरियर्स है, जिसमें से कुछ सिक्स स्टार के ऊपर भी है और हम बस यान अलायंस की तरफ से बस टेन ही दाओ जून वॉरियर्स है। और ये सब बातें डिस्कस करने के बाद वो लोग अपनी स्पीड को और भी ज्यादा अप कर लेता है। एंड तभी हमें फिर से जिमा एम्पायर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे काइलिन थोड़ा उदासी भरे मन में बैठी रहती है और ऊपर की तरफ, अरे मतलब चांद की तरफ दिखती रहती है और वो अभी के लिए जियान के बारे में सोच रही होती है। तभी वहाँ पे जावली और जावडिंग आता है और Queen Madusa को सजेस्ट करती है कि वो जाओ के साथ रहकर जाओ को सेव करे। और जैसे ही मामला बट उससे पहले ये सुनो, वैसे तो मुझे बहुत सारा कमेंट आता रहता है भाई btth को हिंदी में कहाँ से देखे। तो देखो भाई वैसे तो btth का हिंदी डब आप लोगों को कहीं पे भी नहीं मिलेगा, बट फिर भी चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि कुछ ऐसा भी btth फ़ैन ग्रुप है जो कि एकदम लो बजट में ऑफिशियल के बराबर हिंदी डब करता है, जो कि देखने में तो एकदम ऑफिशियल लगता है। इसलिए तुम्हारा भाई आज एक ऐसा चैनल लेके आया है जो कि बेसिकली एक ग्रुप है, मतलब उन लोगों का एक ग्रुप है जो हिंदी डब करता है, बट वो डबिंग क्या ही होता है। पहले तो आप इस वीडियो क्लिप को देखो।
अच्छा है हम जल्दी भाग गए, नहीं तो वो ओल्ड मैन तो हमें जाने नहीं देता।
क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें बुलाऊं मास्टर?
तुम्हारा मतलब तुमने एक और फॉलन हार्ट फ्लेम ढूंढा? तुम्हारा शुक्रिया।
हाँ, तुमने फिर से ब्रेक थ्रो किया?
भाई सच में है ना एकदम बूम बम। तो देखो बेसिकली इसका जो चैनल है पे न्यू एपिसोड अलग से डब किया जाता है और ओल्ड एपिसोड अलग से डब किया जाता है।
यूट्यूब की कॉपीराइट स्ट्राइक के कारण
ये लोग टेलीग्राम पे एक चैनल बना चुका है जहाँ पे 1.9 के से भी ज्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन कर चुका है, जिस चैनल का नाम है आरजे डबर। तो इसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो लिंक पे टैप करके जाके वो चैनल ज्वाइन कर लेना और क्या हिंदी में थोड़ा एंजॉय भी कर लेना। खैर अभी चलते हैं वीडियो की तरफ। और जैसे ही मामला बिगड़ते हुए देखे वो तुरंत वहां से जाओ जाओ को लेकर भाग जाए, क्योंकि जाओ जाओ उनके थर्ड ब्रदर का इकलौता बच्ची है, इसलिए वो किसी भी हाल पे जाओ जाओ को खोना नहीं चाहता। एंड तभी हमें एक लिटिल सी प्यारी सी गर्ल दिखाई जाती है जिसकी हाथों में हैविंग स्वेलिंग पाइथन की टैटू की टाइप होता है। तभी कालीन जाओ जाओ के पास जाता है और घुटनों की बल बैठ के जाओ जाओ को गले लगा लेती है और जाओ जाओ भी अपनी माँ को जैसे तैसे करके गले लगा लेती है और ये बोलती है मम्मी डरने की कोई जरूरत नहीं, जाउडिंग अंकल ने बोला है कि पापा जल्दी आ जाएंगी। और ये सब सुनते कालीन जाओ जाओ की सर सहलाती हुई ये कहती है हाँ जरूर से आ जाएंगी, बट वो थोड़ा कंफ्यूजन में था जियान जैसा टर्की है, क्या पता वो किसी और लड़की के साथ, अरे मतलब मजाक कर रिया भाई, सीरियस मत लेना। कैलिन तो बस पॉइजन गर्ल से ये पूछती है क्या जियान फिर से आएगा ना वापस, पर तभी पॉइजन गर्ल ये रिप्लाई देती है वैसे तो जियान हेवनली टॉम के लिए एक डेढ़ साल की समय बताया था एंड अभी अगर देखा जाए इस टाइम में वो गुरुलम से भी आ गया होगा एंड अगर उसे फॉलिंग स्टार पवेलियन में मास्टर यालो मिल गया तो हो सके मास्टर यालो उसे ये इन्फॉर्मेशन जरूर दिया होगा। एंड तभी कालिन जाजो को पॉइजन गर्ल को सौंप देती है और ये कहता है कि इससे बिल्कुल भी कुछ मत होने देना एंड अगर इससे कुछ हुआ तो मैं जियान को कभी भी माफ नहीं करूंगी, चाहे मैं मर ही क्यों ना जाऊं। और तभी पूरी जिमा एम्पायर में काले बादल छा जाता है और यहाँ पे आ चुका होता है प्रोफाउंड लायंस एक के वो दाओजोंग की वॉरियर्स और उनके साथ मल्टीपल दाओ जोंग और दाओ वांग। तो देखो ये वीडियो कालिन की रिटर्न के ऊपर था एंड ये सब बेसिकली एक दो साल बाद देखने को मिलेगा। तो बाकी आप लोग कमेंट करना कि इसकी बात का जो एपिसोड है मतलब फाइट वगैरह लेकर कालिन की एकदम शादी तक, अगर वो सब एक्सप्लेन करने को आप लोग बोलो तो मैं जरूर से कर दूंगा इसका पार्ट टू थ्री बना के, और अगर नहीं चाहिए तो नो बोल के कमेंट कर देना एंड चाहिए तो उसके लिए क्या कमेंट करना है वो तो आप लोगों को पता ही है। खैर ये वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट करना और डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप लोग जाके अर्जेड को ज्वाइन कर लेना एंड हो सके तो वीडियो को एक लाइक करके सब्सक्राइब बटन के ऊपर एंग्री बुद्ध लोटस फेंक के मारना। तो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye bye, thanks for watching.